आज हम लोग बात करेंगे मल्टी फाइल प्रोग्राम में क्या होता है कि पहले आपको इसकी बेसिक कॉंसेट समझना पड़ेगा कि मल्टी फाइल प्रोग्राम क्या होते हैं और कैसे डेफलब किये जाते हैं देखिए, फाइल का क्या है, मैं पता है कि फाइल is a collection of information stored as a separate entity within the computer or on an auxiliary storage device. A file can be a collection of data, a source program, और a portion of source program, an object program, etc. तो फाइल क्या होता, फाइल एक separate entity की तरह computer में या secondary storage में save किया जाता है और file में क्या हो सकता है, file में देखे, file क्या हो सकता है, file collection of data, यानि किसी file में हमने data store करके रख दिया है, वो भी हो सकता है, ठीक है, किसी problem को solve करने के लिए जो source program है वो भी हम file में बना के save कर सकते है या हमने कहा कि किसी भी source program का कोई part है यानि हमने कहा कि part of source program वो भी हम file में save कर सकते है या हमने कहा कि कोई object program है ठीक है उसको भी हम file में save करके रख सकते है और इस तरह से कई चीज़े हम फाइल में स्टोर करके रख सकते हैं अब इसमें क्या होता है कि अभी तक जो हम लोग ने सी के प्रोग्राम पढ़ा था उसमें क्या था कि वी है रिस्ट्रक्टेट आवर अटेंशन टू सी प्रोग्राम मतलब अभी तक जितने भी हमने सी प्रोग्राम किये हुए है वो सब क्या थे वो एक सिंगिल फाइल में ही स्टोर थे ठीक है अब इसके आगे हम यह पढ़ेंगे कि जैसे कुछ प्रोग्राम होते है यह प्रोग्राम जो है वो मल्टिपिल फाइल में कंपोज होते है या वो multiple file में उनके अलग-अलग portion पड़े होते हैं और उनका ज़रुत पड़ती है सारे file होती है especially इस तरह के programs की वहाँ पर ज़रुत पड़ती है जहाँ पर बड़े function that make use of lengthy functions where each function में occupy ये separate file तुमाल लिजे आप कोई बड़ा function मना रहे हैं और उस में उस function का हर एक part जो है वो different files में divide किया हुआ है ठीक है या if there are many small related function within a program and it may be desirable to place a few function within each of several files तो इस तरह के cases में multi file programs की जरुरत पड़ती है फाइदा क्या होता है कि जब आब एक बड़े function को अलग-अलग करके parts में करके different function में divide कर देंगे और उन functions को अलग-अलग file में store कर देंगे तो individual files को compile करना आसान हो जाता है and they are linked together to form one executable object program और उनकी अलग-अलग parts में divide करके फिर उनको हम क्या करते हैं आपस में link कर देते हैं तो एक executable object program ready हो जाता है this facilitates the editing and debugging of the program since each file can be maintained at a manageable size मतलब कि इससे क्या होता है कि file को program को edit करना और उसकी debugging करना आसान हो जाता है क्योंकि जो program के हम parts करते हैं और portion करते हैं चोटे-चोटे टुकुडे module बनाते हैं वो उसको हम manageable size में रखते हैं जिसको हम easily edit कर सकते हैं और debug कर सकते हैं और इससे क्या फाइदा है कि multi-file programs allows greater flexibility in defining the scope of both function and variable तो multi-file program को एक फाइदा यह भी होता है कि यह flexible होता है in nature the rules associated with the use of storage classes become more complicated however because they apply to function as well as variables and more options are available for both external and static variable तो यह सारे advantage होते हैं अगर हम sorry अगर हम multi-file programs को use करते हैं अब इस में देकि अगर हम लोग function बात करें कि function को multi-file program में कैसे इस्तिवाल करते हैं तो इसको में लिख सकते हैं कि functions इने multi-file program ठीक है इसमें क्या होता है कि इने multi-file program एक function definition में भी आइधर external और static अब इसमें function को हम या तो external भी define कर सकते हैं या उसको हम static भी बना सकते हैं ठीक है एक एक एक्सेंडल फंक्शन विल बी रिकनाइज़ थ्रू आउट दे एंटार प्रोग्राम वेराज इस्टेटिक फंक्शन विल बी रिकनाइज़ अनली विदिन दा फाइल in which it is defined तो अगर function को आपने external define किया तो वो सारी फाइलों में जो भी function की फाइले हैं जो भी main प्रोग्राम की माल लिज़े चार फाइले हैं तो चारों में वो रिकनाइज होगा जब कि अगर आप उसको static define करेंगे तो वो केवर उसी फाइल में रिकनाइज होगा in each case the storage class is established by placing the appropriate storage class designation either external और static at the beginning of the function definition the function is assumed to be external if a storage class designation does not appear अब इसमें देखिए multifile program में क्या होता है अगर आप function को आपने define नहीं किया है कि वो external है या static है तो by default वो उसको external ले लेगा by default वो उसको external variable मानेगा इसका मतलब क्या हुआ कि किसी भी function का जो हम define करते हैं वो इस तरह करते हैं सबसे पहले हम लिखते हैं उसका storage class उसके बाद फिर आएगा आपका data type उसके बाद फिर function का नाम आएगा और फिर उसके बाद उसके argument आ जाएगे argument का type आएगा type 1 argument 1 हो गया फिर हमने का type 2 argument 2 आ गया और ऐसी जित्ते भी arguments हैं उसके बाद हम उसका type type and argument and इस तरह से हम define कर देंगे किसी भी function को ठीक है अब इसमें क्या है कि देखिए इसमें जो storage class हमने define किया है यह आपका storage class हो गया function का यह data type हो गया वो data type जिस तरह का data function return कर रहा है उसके बाद यह function का नाम हो गया फिर यह जैसे हमने आपको बता दिया type 1 argument 1 type 2 argument 2 यह सब फॉर्वर्वर्वर्वर्वर्वर और formal arguments हो गया यह argument 1, argument 2, argument 10 यह formal arguments हो गया और type 1, type 2, type 3, type n यह इसके type हो गया है अब इसमें क्या होता है कि यह दिया रखनी बढ़ेगी कि the storage class, the data type and the formal arguments need not all be present in every function definition तो कोई जरूरी नहीं है कि storage class और data type और formal arguments जरूरी हो हर function के definition में अब इसमें when a function is defined in one file and accessed in another, the latter file must include a function declaration अब देखिये मान लिजे कोई function किसी file कोई f1 file है इसके अंदर कोई function हमने define किया है मान लिजे हमने function 1 इसमें define किया है और इसको हम use कर रहे है f2 में तो क्या होगा कि जो f2 file है इसके अंदर इस function 1 का declaration f2 file के अंदर होना चाहिए इस declaration identifies the function as an external function whose definition appears elsewhere जब define कर देंगे उसके पता चल जाएगा कि ये कोई external function है और इसकी definition कहीं और पे defined है such declaration are usually placed at the beginning of the file ahead of any function definition तो अब इसलिए multi-file program में एक अच्छा good programming practice ये है to begin the declaration with the storage class specifier external this storage class specifier is not absolutely necessary but the function will be assumed to be external if a storage class specifier is not present ठीक है तो इस तरह से इसको define करते है अब इसमें क्या है कि to execute a multi-file program each individual file must be compiled and resulting object file linked together अगर आप multi-file program बना रहा है माल लिजे आपका program कई फाइलों में multi-file program कई फाइलों में divided है माल लिजे f1 file हो गया f2 file हो गया f3 file हो गया f4 file हो गया ठीक say this is f1 ये हो गया आपका f2 ये हो गया आपका f3 ये हो गया आपका f4 अब इसमें क्या होगा कि हर एक file को individually हम compile करेंगे compile करके zero error कर देंगे उसको और इनकी जो resulting object file आएगी जैसे f1 की जो भी object file होगी फिर ऐसे f2 की जो भी object file होगी इन सबको हम क्या करेंगे आपस में इनको हम link कर देंगे ठीक है they are linked together अब इसको linking कैसे करते है we usually combine the source files within a project we then build the project मतलब compile all of the source files and link the resulting object files together into a single executable program if some of the source files are later changed we make another executable program ठीक है यानि इन सारी files को आपस में link करके ठीक है इनको हम क्या करते हैं इनको हम आपस में link करके एक project बना देते हैं ठीक है इससे क्या और इसको run कराने के लिए एक हम executable program बना देते हैं ठीक है अब उसमें क्या होता है कि मालिजे पाद में F2 file में अगर कुछ changes हुआ तो इसको meet करने के लिए हम एक और executable program बना देते हैं तो इस तरह से multi file programming की जाती है और इस तरह से किसी problem को multi file के ढंक से multi file technique से हम इसको handle करते हैं तो आई होग कि आपको basic concept clear होगया होगा multi file का अब next lecture में next video lecture में हम इसको example लेके आपको explain करेंगे तो आई होग कि आपको video content पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को शेर कीजिए लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और notification bell को जरूर on कर दीजिए ताकि next video की information आपको time से मिल सके तैंक यू होगा यू जरूर beste region आपको आपको शेर दो जरूर दो हमें लाइक की बाल vers अब relativ मिल सके अब dlatego आपको जरूम्हां दीए ?